Hello dear students, welcome to our channel. Today we are going to discuss about our new topic that is nursing responsibilities in parenteral nutrition therapy. Parenteral nutrition therapy के बारे में अब तक हमने ये सब कुछ स्टडी कर लिया है। वो वो क्या क्या स्टडी किया उसके बारे में हम देखते हैं। फर्स्ट वन हमने देखा था कि पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी होती क्या है, कैसे इसको एडमिनिस्टर किया जाता है, पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी है उसके कौन कौन से कंपोजिशन होते हैं, फ्लूइड्स क्या कौन कौन से होते हैं, क्या उनका कंपोजिशन होता है, क्या उनके अंदर प्रॉपर अमाउंट के अंदर कौन कौन से कंसंट्रेशन होते हैं, क्या क्या उसके कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी को कैसे स्टार्ट किया जाता है, उसके कैसे उसको डिसकंटिन्यू करना है, पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी को किस रूट से कैसे एडमिनिस्टर करना है, कौन कौन से वहाँ पे कॉम्प्लिकेशन डेवलप होने के चांसेज हैं, साथ ही साथ उन कॉम्प्लिकेशंस को कैसे मैनेज किया जा सकता है और कैसे उन कॉम्प्लिकेशन को होने से प्रिवेंट किया जा सकता है, वो सारा कुछ हमने अब तक स्टडी कर लिया है, ठीक है। तो आइए आज की क्लास के अंदर हम स्टडी करना शुरू करते हैं nursing responsibility in parenteral nutrition therapy. Nursing responsibility in parenteral nutrition therapy, nursing responsibility in parenteral nutrition therapy के अंदर सबसे पहले हमारा क्या होगा, जो हमारी फर्स्ट वन रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज ए नर्सिंग ऑफिसर, वो हमारी फर्स्ट वन रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी कि हमें हमेशा सबसे पहले जब भी हमारे पास कोई भी पेशेंट आया है और उसको पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी के लिए डॉक्टर ने एडवाइस किया है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन चेक करना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को हमें क्या करना है, चेक करना है। Always check the prescription for the component of parenteral nutrition therapy की कौन कौन से कंपोनेंट है, कौन से ऐसे कंपोनेंट है, किस कंपोनेंट के अकॉर्डिंग हमें पेशेंट को जो भी पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी है वो स्टार्ट करनी है। हो सकता है कि आपका पेशेंट है, ठीक है, हो सकता है कि आपका पेशेंट है उसको क्या हो सकता है, glucose intolerance, glucose glucose intolerance हो सकता है। अब ग्लूकोज इंटॉलरेंस की कंडीशन अगर मान लीजिए आपके पेशेंट को है तो आप क्या नहीं करोगे, ग्लूकोज से जो भी रिच सॉल्यूशन, जो भी पेरेंटल न्यूट्रिशन सॉल्यूशन है उनके अंदर जो ग्लूकोज है उसको हटा करके आप पेरेंटल न्यूट्रिशन सॉल्यूशन है उसका सिलेक्शन करोगे। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें क्या करना है, पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी के अंदर जब भी हम किसी parenteral nutrition therapy parenteral nutrition therapy के लिए हम पेशेंट को पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी स्टार्ट करें तो उस कंडीशन के अंदर हमें सबसे पहले प्रिस्क्रिप्शन चेक करना है और उस प्रिस्क्रिप्शन में हमें ये चेक करना है कि डॉक्टर ने कौन से कंपोनेंट को एडमिनिस्टर करने के लिए बोला गया है। नेक्स्ट वन पॉइंट ये कहता है, साथ के साथ हमें ये भी देखना है कि जब हम पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी स्टार्ट कर देते हैं, मान लीजिए आपका पेशेंट आपने देखा प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग आपने क्या किया, डॉक्टर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग आपने क्या किया, पेशेंट को पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी है वो क्या कर दी, स्टार्ट कर दी। अब आपने जैसे स्टार्ट करी उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये ध्यान रखना है कि जब भी आप, ठीक है, पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी दे रहे हो तो हमें क्या करना है, कोई भी मेडिकेशन या कोई भी ब्लड प्रोडक्ट उस रूट से हमें, मतलब उस पेरेंटल न्यूट्रिशन साइट से हमें एडमिनिस्टर नहीं करना है। क्या क्या एडमिनिस्टर नहीं करना है देखिएगा, हमें क्या क्या एडमिशन है, do not administer any medication, कोई भी मेडिकेशन वहाँ पे हमें नहीं देनी है, पेशेंट को कोई भी मेडिकेशन नहीं देनी है, और साथ के साथ हमें क्या नहीं देना है, ब्लड प्रोडक्ट्स भी नहीं देने हैं पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी के अंदर, क्योंकि ये क्या कर सकते हैं इनको, इनकी वजह से इनसे अगर आप यहाँ पे पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी के थ्रू, थ्रू अगर जो भी रूट है, जो भी पोर्ट आपने पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी के लिए आपने सेलेक्ट किया था, उस पोर्ट से ही आप अगर मेडिसिन दे रहे हो, उसी पोर्ट से आप अगर ब्लड एडमिनिस्टर कर रहे हो, तो उस कंडीशन के अंदर क्या हो सकता है, वहाँ पे इन्फेक्शन का रिस्क हो सकता है। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि आज क्लास के अंदर थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है। मॉडिफिकेशन यही है कि आज थोड़ा टैबलेट पे क्लास ली जा रही है, तो बार बार मेरे नीचे देखने का पर्पज़ यही है कि मैं उस पर अंडरलाइन कर रहा हूँ, हेडिंग्स को हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, सब लिख के समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। हैंड राइटिंग है वो थोड़ा सा अभी इतनी अच्छी नहीं आ रही है, लेकिन डे बाई डे इम्प्रूव हो जाएगा। I think ये तरीका आपके लिए बेटर हो, इसी के लिए हमारी टेक्निकल टीम ने इसमें सपोर्ट किया है कि ये एक नया डिवाइस हमें प्रोवाइड करवाया है। नेक्स्ट वन है, जब भी हम, जब भी आप सेंट्रल वीनस कैथेटर है, जो भी आपका सेंट्रल वीनस कैथेटर है, आपने पेशेंट के अंदर सेंट्रल वीनस कैथेटर लगा रखा है, उस कैथेटर से आप क्या कर सकते हो, ब्लड सैंपल ले सकते हो। ठीक है, ब्लड सैंपल क्या कर सकते हो आप, ले सकते हो। ठीक है, नॉर्मली आप जैसे मान लीजिए सेंट्रल लाइन आपने अगर पेशेंट को लगा ली, तो उसके बाद बार बार क्यों प्रिक करना, बार बार पेशेंट को क्यों प्रिक करना किसी भी ब्लड सैंपल के लिए। तो हमें क्या करना है, हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम ब्लड सैंपल ले रहे हैं, ठीक है, ब्लड सैंपल ले रहे हैं तो हमें क्या ध्यान रखना है, हमें ध्यान ये रखना है कि जिस पोर्ट से हम क्या कर रहे हैं, जिस पोर्ट से हम क्या कर रहे हैं ब्लड सैंपल लेंगे, तो हमें उस पोर्ट को छोड़ना है। कौन से पोर्ट को छोड़ना है, जिस पोर्ट से हम पेरेंटल न्यूट्रिशन सॉल्यूशन एडमिनिस्टर कर रहे हैं, जिस पोर्ट से हम पेरेंटल न्यूट्रिशन सॉल्यूशन एडमिनिस्टर कर रहे हैं पेशेंट के अंदर। जैसे सपोज it, मान लीजिए ये सेंट्रल वीनस कैथेटर है यहाँ पर, अगर इसके अंदर, अगर इसके अंदर अगर मल्टीपल पोर्ट्स होते, वन सेकेंड, अगर यहाँ पर मल्टीपल पोर्ट्स होते, मान लीजिए एक पोर्ट ये होता, एक पोर्ट ये होता, एक पोर्ट ये यहाँ पे होता, पोर्ट मतलब ल्यूमन, ठीक है, ये सेंट्रल वीनस कैथेटर जा रहा है, देख सकते हो आप, ठीक है, ये सेंट्रल वीनस कैथेटर जैसे ही जा रहा है, तो इसमें अगर मान लीजिए ये पोर्ट होते, जो कि मैंने डायग्राम ड्रॉ किया है यहाँ पे, मान लीजिए ये वाला पोर्ट है, ठीक है, ये अगर पोर्ट होते तो हमें क्या करना है, और इससे मान लीजिए बीच वाले पोर्ट से हमने क्या कर रखा है, सेंट्रल लाइन कनेक्ट कर रखी है, हमारी जो जो पेरेंटल न्यूट्रिशन है वो हम इसी इसी रूट के थ्रू दे रहे हैं, ठीक है, ये कौन सा हो गया, parenteral Nutrition, ये हो गया हमारे पेरेंटल न्यूट्रिशन का पोर्ट हो गया, ठीक है। जो पेरेंटल न्यूट्रिशन वाला पोर्ट है उसका सिलेक्शन हमें नहीं करना है, बाकी हमारे पास एक पोर्ट ये बच गया और एक पोर्ट ये बच गया, ठीक है। तो इन पोर्ट का सिलेक्शन हमें क्या करना है, जब भी हम किसी पेशेंट को, जब भी हम किसी पेशेंट को ब्लड सैंपल ले रहे हैं, किसी पेशेंट का अगर हम ब्लड सैंपल ले रहे हैं तो उस कंडीशन के अंदर हम इन पोर्ट का यूज कर सकते हैं। तो इस, इस स्लाइड के अंदर आपको ये देखने को मिला है कि सबसे पहले हमें क्या करना है, एज ए नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें क्या करना है, सबसे पहले कंपोनेंट देखना है कि डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन चेक करके हमें ये देखना है कि कौन सा कंपोनेंट हमें पेशेंट को एडमिनिस्टर करना है। साथ ही साथ जिस रूट से या जिस पोर्ट के थ्रू हम parenteral Nutrition के अंदर क्या दे रहे हैं, जो parenteral Nutrition दे रहे हैं जिस पोर्ट के थ्रू, उस पोर्ट से हमें कभी भी क्या नहीं करना है, कोई मेडिकेशन नहीं देनी है और कोई भी ब्लड प्रोडक्ट प्रोडक्ट है उसको हमें क्या नहीं करना है, एडमिनिस्टर नहीं करना है। थर्ड वन पॉइंट के अंदर ये बताया गया है कि जब भी आप किसी पेशेंट का सेंट्रल लाइन लगी हुई है, उस पेशेंट से अगर आप ब्लड ले रहे हो, ब्लड सैंपल ले रहे हो, इन इन शॉर्ट अगर आप सेंट्रल लाइन से ब्लड सैंपल ले रहे हो तो हमें क्या करना है, दूसरे पोर्ट का यूज करना है, ठीक है। जिस पोर्ट से आपने parenteral Nutrition दे रखा है, ठीक है, ये मान लीजिए ये वाला पोर्ट हम क्या कर रहे हैं, parenteral Nutrition के लिए हमने काम में लिया है, parenteral Nutrition, ये वाला पोर्ट अगर हमने parenteral Nutrition के लिए काम में लिया है तो हमें क्या करना है, बाकी रिमेनिंग के जो दो पोर्ट है उनसे हमें ब्लड सैंपल लेना है, ठीक है। ये बात की क्लास में ये आज, आज की इस स्लाइड के अंदर बताया गया है, ठीक है। हैंड राइटिंग के अंदर थोड़ा सा अच्छी नहीं है, but day by day improve करने की पूरी कोशिश करूंगा। नया डिवाइस दिया है, ठीक है, तो इसलिए थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। नेक्स्ट वन है, जब भी आप पेशेंट के अंदर, जब भी आप क्या कर रहे हो, जब भी आप किसी पेशेंट के अंदर ब्लड सैंपल ले रहे हो, किससे ले रहे हो, सेंट्रल वीनस कैथेटर से। आप जब भी सेंट्रल लाइन से आप क्या कर रहे हो, ब्लड सैंपल ले रहे हो। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, स्टार लगा लीजिएगा, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये पॉइंट क्या कह रहा है, जब भी आप किसी पेशेंट के अंदर सेंट्रल लाइन से ब्लड सैंपल ले रहे हो तो आप क्या करोगे, सबसे पहला काम क्या करना है आपको, जिस जिस पोर्ट से parenteral Nutrition जा रहा है उस पोर्ट का यूज नहीं करना है, पहला पहले पहले ही बता चुका हूँ। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, जब आप सैंपल लेने जा रहे हो, ब्लड सैंपल लेने के लिए आप जा रहे हो, जब आप ब्लड सैंपल लेने के लिए जा रहे हो तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले हमें क्या करना है, parenteral Nutrition को बंद कर, सैंपल लेने जा रहे हैं एक बार आप बंद कर दीजिए पाँच दस मिनट के लिए या पाँच मिनट के लिए। अगर आप बंद करोगे तो ऐसा नहीं है कि आपका पेशेंट तुरंत हाइपोग्लाइसीमिया में चला जाएगा और कॉम्प्लिकेशन डेवलप हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें क्या करना होगा, पाँच मिनट के लिए या कुछ समय के लिए, सम टाइम, सम टाइम, ठीक है, सम टाइम हमें क्या करना है, थोड़े से समय के लिए हमें क्या करना है, जो भी सॉल्यूशन है उसको हमें क्या करना है, स्टॉप करना है, स्टॉप कर देंगे, ठीक है। फर्स्ट हमें क्या करना है, स्टॉप करना है, सॉल्यूशन को हम क्या कर देंगे, स्टॉप कर देंगे, ठीक है। स्टॉप करेंगे, यहाँ पे देखो हमें स्टॉप करना है, ठीक है, और wait for some time, stop कर देंगे, सैंपल लेने जा रहे हैं तो parenteral Nutrition को बंद करेंगे, उसके बाद वेट फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए वेट करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम वहां से सैंपल लेंगे। अब इसका रीजन क्या है, अब इसका रीजन यही है, देखिएगा आप कि अगर मान लीजिए सेम, आप सेम पोर्ट से तो लेना ही नहीं है, ठीक है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, ठीक है, लेकिन अगर आप दूसरे पोर्ट से ले रहे हो और parenteral Nutrition चल रहा है तो हो सकता है कि आपके जो लेबोरेटरी रिजल्ट्स हैं, ठीक है, उनके अंदर क्या हो सकता है, दिक्कत आ सकती है, उनके अंदर क्या आ सकता है, उनके अंदर प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है जी, ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं उसके अंदर, ठीक है। तो उनको प्रिवेंट करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें जब भी हम parenteral Nutrition Parenteral Nutrition वाले पोर्ट को हमें क्या करना है, सबसे पहले बंद करना है। सेंटर लाइन से ब्लड ले रहे हैं उस टाइम, तो सबसे पहले parenteral Nutrition को बंद करो, कुछ समय के लिए वेट करो और उसके बाद जो भी रिमेनिंग पोर्ट्स है उससे आप क्या ले सकते हो, ब्लड सैंपल ड्रॉ कर सकते हो, निकाल सकते हो, वहाँ से ब्लड सैंपल निकाल सकते हो। ध्यान रखने की बात इतनी सी है कि अगर सेम, अगर आप जो आपका parenteral Nutrition सॉल्यूशन है वो अगर कंटिन्यूसली रनिंग में रहेगा तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, जो आपके लेबोरेटरी रिजल्ट्स हैं उनके अंदर दिक्कत आने के चांसेज हैं, उनके अंदर प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, नेक्स्ट वन है, नेक्स्ट वन पॉइंट ये कह रहा है कि जब भी आपका पेशेंट, जब भी आपका पेशेंट, जो पेशेंट जिसको parenteral Nutrition थेरेपी चल रही है, अगर आपका पेशेंट, उस पेशेंट को अगर एंटीकोएगुलेंट थेरेपी चल रही है, ठीक है, अगर आपके पेशेंट को एंटीकोएगुलेंट थेरेपी चल रही है तो उस कंडीशन के अंदर आपको क्या करना होगा, आपको हमेशा थ्रोम्बोप्लास्टिन, ठीक है, और एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन और थ्रोम्बो थ्रोम्बिन टाइम को, प्रोथ्रोम्बिन टाइम का हमें क्या करना है, मॉनिटरिंग करनी है। कौन कौन से की करनी है, एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम, इसको इन शॉर्ट हम बोलते हैं aPTT, और इसको बोलते हैं अपन प्रोन, इसको बोलते हैं पीटी, प्रोथ्रोम्बिन टाइम बोलते हैं, इसको बोला जाता है प्रोथ्रोम्बिन टाइम। इन प्रोथ्रोम्बिन टाइम किस पेशेंट के अंदर इनको मॉनिटर करके रखना है, प्रोथ्रोम्बिन टाइम को मॉनिटर करना है और एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम को मॉनिटर करना है। किस पेशेंट के अंदर, जिस पेशेंट के अंदर क्या चल रही है आपकी एंटीकोएगुलेंट थेरेपी चल रही है, उसी पेशेंट के अंदर हमें इन दोनों को मॉनिटर करना है। ठीक है, इन्हीं दोनों के अंदर हमें इन्हीं दोनों टेस्ट को हमें क्या करना है, मॉनिटर करना है। नीचे आपको दिखाया गया है कि नीचे जो स्लाइडर्स के अंदर लिखा गया है कि नॉर्मल, इनके नॉर्मल लेवल क्या होते हैं। देखिए नॉर्मल लेवल्स की बात करें तो नॉर्मल लेवल की बात करें तो नॉर्मल लेवल में देखिए एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम का जो नॉर्मल लेवल है वो होता है 25 से 35 सेकंड, 25 से 35 सेकंड, ठीक है, 25 से 35 सेकंड इसका नॉर्मल लेवल होता है। ठीक है, अब इसमें देखिए ये एक्टिवेटेड नॉर्मली, यहाँ पे मैं कुछ अलग से बताऊंगा। यहाँ पे ये है कि ये सबसे पहले किस टेस्ट, मान लीजिए कौन सी एंटीकोएगुलेंट एंटीकोएगुलेंट थेरेपी में aPTT टेस्ट मोस्ट कॉमनली किया जाता है, वो किया जाता है हिपेरिन के अंदर, हिपेरिन के अंदर, ठीक है, हिपेरिन के अंदर मोस्ट कॉमनली जो टेस्ट किया जाता है, हिपेरिन, जो हिपेरिन थेरेपी उसकी इफेक्टिवनेस को चेक करने के लिए भी हम क्या करते हैं, activated partial thromboplastin time check किया जाता है, जिसकी नॉर्मल लेवल के, जिसका नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है, 25 टू 35 सेकंड होती है। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पे हिपेरिन का जब आप लेवल चेक, जब आप हिपेरिन थेरेपी दे रहे हो पेशेंट को, तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, उस कंडीशन के अंदर क्या करना है आपको, जब आप हिपेरिन थेरेपी दे रहे हो तो आपको ये जो thromboplastin, activated partial thromboplastin time है, इसको हिपेरिन कब तक देना है, जब तक aPTT है वो 3 गुना ना हो जाए। ठीक है, ये multiply by 3 time, 3 time, 3 time ना हो जाए। 3 टाइम होने का मतलब है इसके जो, इसकी जो रेंज है, एक्टिवेटेड पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम की जो रेंज है वो 80 टू 90 सेकेंड्स जब तक नहीं चली जाए, ठीक है, तब तक हमें, हम, हम आराम से एंटीकोएगुलेंट या हिपेरिन थेरेपी पेशेंट को रख सकते हैं। लेकिन अगर इससे ज़्यादा जाता है, इस अमाउंट से अगर ज़्यादा जाता है, इससे अगर इंक्रीज हो रहा है, अगर इससे इंक्रीज होता है तो उस कंडीशन के अंदर क्या होता है, ब्लीडिंग का, ब्लीडिंग टेंडेंसीज है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती हैं।
Bleeding tendency, bleeding tendencies क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो उस कंडीशन के अंदर हमें क्या नहीं करना है, उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना है, मॉनिटर करके रखना है। जब भी पेशेंट को हिपेरिन थेरेपी चल रही है तो उस कंडीशन के अंदर हमें क्या मॉनिटर करना है, activated partial thromboplastin time monitor करके रखना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा, एंटीडोट ऑफ हिपेरिन क्या है? एंटीडोट ऑफ हिपेरिन, हिपेरिन का एंटीडोट क्या है, कमेंट सेक्शन में बताना जी, मैं कल की क्लास में बताऊंगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा normal prothrombin time. Prothrombin time है वो देखिए, प्रोथ्रोम्बिन टाइम क्या है, प्रोथोन, प्रो, प्रोथ्रोम्बिन टाइम हमारा कितना है, 9.4 से लेकर के 12.5 सेकेंड तक इसका प्रोथ्रोम्बिन टाइम नॉर्मल है, ठीक है। और ये भी किया जाता है जब पेशेंट की एंटीकोएगुलेंट थेरेपी है वो चल रही है, उस कंडीशन के अंदर प्रोथ्रोम्बिन टाइम है वो नॉर्मली चेक किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट वन है P T I N R. P T I N R मतलब प्रोथ्रोम्बिन टाइम और I N R ये दोनों साथ में किए जाते हैं। Prothrombin time, P T I N R, doctor हमेशा लिखते हैं P T I N R test, P T I N R test लिखते हैं, ठीक है। तो P T I N R जो टेस्ट है, P T I N R test के अंदर क्या किया जाता है, जो भी जो रेशियो, जो ब्लीडिंग टेंडेंसीज है उनका पता लगाने के लिए P T I N R के टेस्ट किया जाता है। जो P T I N I N R का जो रेशियो है, ठीक है, बहुत बार इस पर क्वेश्चन आता है, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा स्टूडेंट्स, बहुत बार इस पर क्वेश्चन आता है P T I N R की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है और नॉर्मल aPTT की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है। मोस्ट कॉमनली इन दोनों के ऊपर पूछा जाता है, साथ के साथ ये पूछा जाता है कि ये किस कंडीशन के अंदर किया जाता है। तो जो नॉर्मल हमारा, जो नॉर्मल हमारा ये है, क्या बोलते हैं इसको, ये I N R, P T I N R, P T I N R की नॉर्मल रेंज कितनी है, जीरो पॉइंट नाइन से, जीरो पॉइंट नाइन से लेकर के वन पॉइंट वन सेकेंड इसकी P T I N R का, I N R के नॉर्मल वैल्यू है, ठीक है। I N R का मतलब है इंटरनेशनल नॉर्मलाइज रेशियो, कितना है, क्या है, international normalise ratio, international normalised ratio. ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारा टेस्ट किया जाता है, कब किया जाता है, जब पेशेंट की एंटीकोएगुलेंट थेरेपी पी। तो I N R test किस कंडीशन के अंदर किया जाता है वो देखिएगा, एक मिनट थोड़ी सी सफाई कर लेते हैं। I N R test कहाँ किया जाता है वो बताता हूँ अभी, ठीक है। I N R test, I N R test किया जाता है वारफेरिन थेरेपी में, वारफेरिन बहुत कॉमनली ये क्वेश्चन पूछा जाता है, कॉमनली, बहुत कॉमनली, मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है जो कि पूछे जाते हैं कि I N R, P T I N R कौन सी थेरेपी के अंदर किया जाता है। जब किसी पेशेंट को वारफेरिन एंटीकोएगुलेंट चल रहा है तो उस पेशेंट को क्या टेस्ट किया जाएगा, I N R, P T I N R test किया जाएगा। और किसी को हिपेरिन चल रहा है उस कंडीशन के अंदर क्या किया जाएगा, aPTT. हिपेरिन, जब किसी पेशेंट को हिपेरिन चल रहा है तो उस कंडीशन के अंदर ये टेस्ट किया जाता है। ठीक है जी, नेक्स्ट हम बात करते हैं। I hope आप सबको ये समझ में आया होगा। किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। धीरे धीरे हैंडराइटिंग भी इस सिस्टम के ऊपर इंप्रूव होना शुरू हो जाएगी, तो थोड़ा सा आप एडजस्ट कीजिएगा। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ अपनी तरफ से इसके ऊपर हैंडराइटिंग को सेट करने की, ठीक है, अच्छे से इसके जो फंक्शंस हैं उनके अंदर आपको अच्छे से अच्छा लेक्चर डिलीवर करने की। आज मतलब आप देख रहे हैं कि लिख के भी कुछ समझाया जा रहा है, हाईलाइट भी किया जा रहा है पॉइंट्स को, ठीक है, तो प्लीज़ थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिएगा और बनाए रखिएगा। नेक्स्ट हमारी है, नेक्स्ट हम बात करते हैं, जब भी किसी पेशेंट को, जब आपके कोई पेशेंट है जिसको parenteral Nutrition थेरेपी चल रही है, जब भी किसी पेशेंट को parenteral Nutrition थेरेपी चल रही है तो उस कंडीशन के अंदर क्या रखना है, उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना है, उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना है, उसका, उसके इलेक्ट्रोलाइट्स मॉनिटर करने पड़ेंगे, इलेक्ट्रोलाइट मॉनिटर करने हैं, एल्ब्यूमिन का लेवल मॉनिटर करना होगा, ठीक है, liver and renal function monitor करने होंगे, ठीक है, रेगुलर इंटरवल के ऊपर इन सबको हमें क्या करना है, चेक करना है साथ ही साथ, ताकि रेगुलर इंटरवल पे हमें इनको चेक करना है। क्या क्या चेक करना है, देखिए फर्स्ट वन क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट मॉनिटर करेंगे हम, ठीक है। अब इलेक्ट्रोलाइट मॉनिटर क्यों कर रहे हैं भाई, इलेक्ट्रोलाइट मॉनिटर करने के पीछे जो रीज़न है वो रीज़न यही है कि इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट मॉनिटर करना है, इलेक्ट्रोलाइट लेवल मॉनिटर करना है। तो इलेक्ट्रोलाइट लेवल मॉनिटर करने के पीछे जो रीज़न है वो रीज़न ये है कि मान लीजिए आप किसी पेशेंट को सेलाइन रिच, सेलाइन रिच मतलब जिसके अंदर वाटर का कंसंट्रेशन है, पेरेंटल ऐसा सॉल्यूशन, ऐसा parenteral Nutrition सॉल्यूशन जिसके अंदर वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, तो आप क्या होगा, अब आप उस वाटर का वाटर का कंसंट्रेशन अगर ज़्यादा कर दोगे तो क्या होगा, देखिएगा जो हमारा, जो हमारा इंट्रावेस्कुलर स्पेस है, इंट्रावेस्कुलर स्पेस, इंट्रावेस्कुलर स्पेस के अंदर क्या हो जाएगा, फ्लूइड है वो इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि हमने क्या कर दिया, वाटर है वो ज़्यादा दे दिया है, ठीक है। अब वाटर ज़्यादा दिया कहाँ गया, इंट्रावेस्कुलर स्पेस में, इससे क्या होगा, डाइल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, क्या हो जाएगा, dilution of electro, dilution of electrolytes, electrolytes का क्या हो जाएगा वहां पे, डाइल्यूशन हो जाएगा। देखिए समझिएगा, एक हमने जार है, उस जार के अंदर मान लीजिए ट्वेंटी एम एल वाटर है, वाटर या एच टू ओ, ठीक है। और इसके अंदर हमने मिला दिया two M L sugar add कर दी, तब तक सब ठीक है, इस कंडीशन तक सब कुछ बढ़िया से बढ़िया चल रहा है, सब ठीक है। ट्वेंटी में टू शुगर है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप इसी के अंदर, इस ट्वेंटी एम एल के अंदर ट्वेंटी एम एल और प्लस कर दोगे तो कितना हो गया, फोर्टी, वन सेकेंड, कितना हो गया, फोर्टी। अब ये फोर्टी जो हो गया, फोर्टी के अंदर कितना शुगर है, टू एम एल शुगर है, ठीक है। तो क्या हो गया, शुगर का क्या हो गया, डाइल्यूशन हो गया ना, ठीक है। मतलब सीधा सा कहने का मतलब ये है कि एक तो ट्वेंटी एम एल वाटर के अंदर टू एम एल शुगर थी, ठीक है, टू एम एल मान लो या टू ग्राम मान लो, टू ग्राम शुगर थी, तो वो अच्छे से मीठा हो रखा था, वो अच्छा शरबत बन रखा था। लेकिन उसी के अंदर आपने क्या कर दिया, फोर्टी मतलब ट्वेंटी एम एल और ऐड कर दिया, तो ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी कितना हो गया, फोर्टी हो गया। और फोर्टी होने की वजह से आपने क्या ऐड किया, सिर्फ वाटर ऐड किया। वाटर ऐड करने की वजह से क्या हुआ, वो जो पानी जो पहले एकदम बढ़िया शरबत बना हुआ था वो अब मीठा नहीं रहा। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे मेरा इस एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने का पर्पज यही है कि अब ये जो हुआ है ना, जो फोर्टी एम एल के बाद ये क्या हुआ, इस, इसमें पानी ऐड किया, पानी ऐड करते ही क्या हुआ, जो चीनी मिली हुई थी दो ग्राम वो क्या होगी, डाइल्यूट हो गई, डाइल्यूट हो गई। पहले वो एकदम फुल कंसंट्रेशन में मैनेज थी। अब यही सीन आप, यही सिनेरियो अगर आप पेशेंट के वेस्कुलर कंपार्टमेंट में देखोगे, मान लीजिए सब कुछ ठीक था, लेकिन पेरेंटल न्यूट्रिशन थेरेपी के अंदर आपने क्या किया, फ्लूइड एक्स्ट्रा ऐड कर दिया। फ्लूइड आपने जैसे ही एक्स्ट्रा ऐड किया तो क्या हुआ, जैसे आपने फ्लूइड को एक्स्ट्रा ऐड किया तो क्या हुआ, जो इलेक्ट्रोलाइट्स थे वो घुल गए, ठीक है। एक तो दो एम एल में, मतलब बीस एम एल के अंदर दो एम एल दो ग्राम शुगर थी, और एक चालीस एम एल के अंदर ही दो ग्राम शुगर है। तो ये सारा समझ में आ गया, आई होप समझ में आया होगा आपको। नहीं समझ में आया कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पॉइंट, नेक्स्ट नेक्स्ट क्या कह रहा है, नेक्स्ट कह रहा है कि हमें एल्ब्यूमिन का लेवल है उसको भी क्या करना होगा, मॉनिटर करना है। किसके लेवल को मॉनिटर करना है, एल्ब्यूमिन के लेवल को, ठीक है। एल्ब्यूमिन के लेवल को भी हमें क्या करना पड़ेगा, मॉनिटर करना है। तो एल्ब्यूमिन का लेवल मॉनिटर करने का क्या पर्पज है भाई, एल्ब्यूमिन का लेवल क्यों मॉनिटर करना है, एल्ब्यूमिन का लेवल इसलिए मॉनिटर करना है ताकि अगर मान लीजिए पेशेंट के अंदर प्रोटीन की डिफिशियंसीज हो रही हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन के अंदर हम क्या करेंगे, जो भी पेरेंटल न्यूट्रिशन सॉल्यूशन काम में लेंगे उस पेरेंटल न्यूट्रिशन सॉल्यूशन के अंदर क्या कर देंगे हम, protein rich parenteral nutrition solution हम पेशेंट को प्रोवाइड करेंगे। साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि पेशेंट के लीवर फंक्शन और रीनल फंक्शन है वो भी प्रॉपर फंक्शनिंग पे होनी चाहिए। लीवर फंक्शन और रीनल फंक्शन क्यों होने चाहिए जी, वो इसलिए होने चाहिए, देखिएगा लीवर फंक्शन है, लीवर है बॉडी का सबसे बड़ा मेटाबोलाइज ऑर्गन है, मेटाबॉलिज्म का सबसे बड़ा ऑर्गन है, ठीक है। हमारी बॉडी का सबसे बड़ा जो मेटाबॉलिज्म का ऑर्गन है वो क्या है, लीवर है। तो अगर आप जो भी जो भी जो भी सॉल्यूशन पेरेंटल न्यूट्रिशन सॉल्यूशन दे रहे हो उसके अंदर जो कुछ भी प्रोडक्ट आप दे रहे हो, जो भी कंपोनेंट्स आप दे रहे हो, फ्लूइड दे रहे हो, इलेक्ट्रोलाइट दे रहे हो, ठीक है, ग्लूकोज, प्रोटीन, लिपिड्स, ठीक है, फैट, फैटी एसिड्स, ठीक है, जो कुछ भी आप दे रहे हो उन सबको मेटाबॉलाइज करने का काम किसका है, लीवर का है, ऑब्वियसली लीवर काम कर रहा है। तो अब लीवर अगर काम नहीं कर रहा, किसी पेशेंट का अगर मान लीजिए लीवर ही काम ढंग से नहीं कर रहा है, तो उस पेशेंट के अंदर आपके parenteral Nutrition सॉल्यूशन है वो क्या हो सकते हैं, रिस्की हो सकते हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि पेशेंट के लीवर फंक्शन नॉर्मल हो। रीनल फंक्शन क्यों मॉनिटर करने हैं जी? रीनल रीनल फंक्शन इसलिए मॉनिटर करने हैं क्योंकि parenteral Nutrition सॉल्यूशन है वो आप लिक्विड में दे रहे हो, फ्लूइड दे रहे हो, ठीक है। उस फ्लूइड को अगर किडनी प्रॉपरली बाहर नहीं निकालेगी, ठीक है, तो क्या होगा, बॉडी के अंदर फ्लूइड का जो कंपोनेंट है या जो फ्लूइड का जो अमाउंट है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आपका पेशेंट है फ्लूइड ओवरलोड हो जाएगा, हाइपर वोल्यूमिया, जो कि parenteral Nutrition का क्या है, एक कॉम्प्लिकेशन है, ठीक है। जुगुलर वेन डिस्टेंशन है, पल्मोनरी एडिमा हो जाएगा, क्रेकल्स क्रेकल्स सुनने को मिलेगी लंग साउंड्स के अंदर, डिफिकल्टी आने लग जाएगी ब्रीथिंग, ये सारे क्या है हाइपर वोल्यूमिया के साइन एंड सिम्टम्स है। स्टूडेंट्स ध्यान रखिए, पढ़िए, आराम से पढ़िए, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। I hope आपको अगर कोई दिक्कत है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं उस कोशिश करूँगा उस दिक्कत को दूर करने की, और साथ के साथ मैं आपको सपोर्ट, पूरा सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ अपने लेक्चर वीडियोज़ के थ्रू, आपकी जो प्रिपरेशन है नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन की। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जैसे कि मैं एक नर्सिंग ऑफिसर हूँ ईएसआई मॉडल हॉस्पिटल्स के अंदर, ठीक है, दिल्ली एनसीआर के अंदर है, ठीक है। तो इस ईएसआई डिपार्टमेंट के अंदर आने वाले एक दो महीने, मुझे ज़्यादा बता रहा हूँ, एक दो महीने भी बहुत ज़्यादा है, जल्द ही अट्ठाईस सौ से तीन हज़ार तीन हज़ार नर्सिंग ऑफिसर, तीन हज़ार नर्सिंग ऑफिसर्स की पोस्टें आने की पूरी पूरी संभावना है। पैरामेडिकल पोस्ट, पैरामेडिकल स्टाफ के लिए जो रिक्रूटमेंट एक नोटिस है वो जल्दी जारी ज, जारी कर दिया जा चुका है। एनसीआर के लिए, राजस्थान के लिए बहुत सारे रीजन्स हैं, ठीक है, उन सब के लिए जारी कर दिया गया। जल्दी नर्सिंग ऑफिसर का रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट नोटिस है, वो एडवर्टाइजमेंट है, वो भी जारी होने वाला है। तो आप अपनी प्रिपरेशन को डिक्रीज मत कीजिएगा, रोकिएगा मत कि नॉर्सेट का मेन एग्जाम हो गया तो अब हम थोड़ी देर रेस्ट करते हैं, ऐसा रेस्ट नहीं करना है, हमें रेस्ट नर्सिंग ऑफिसर बन के ही करना, उससे पहले कोई रेस्ट नहीं लेना है, ठीक है। आज के क्लास में नेक्स्ट शुरू करते हैं अपनी क्लास, ठीक है, नेक्स्ट क्लास शुरू करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन कि ये सारी कंपोनेंट हमें क्या करना है रेगुलर इंटरवल पे, ताकि हम क्या कर सकें, जो भी सॉल्यूशन हमें एडमिनिस्टर करेंगे parenteral Nutrition के थ्रू, जो भी सॉल्यूशन हमें एडमिनिस्टर करेंगे उसका हम सिलेक्शन, प्रॉपर सिलेक्शन कर सकें। नेक्स्ट पॉइंट है कि जब भी हम पेरेंट, जब भी हमारा पेशेंट parenteral Nutrition सॉल्यूशन के ऊपर है, parenteral Nutrition थेरेपी किसी पेशेंट को अगर चल रही है तो हमें क्या करना है, एक रेगुलर इंटरवल पे उसका क्या करना है, ब्लड ग्लूकोज लेवल हमें क्या करना होगा, उसका जो भी ब्लड ग्लूकोज लेवल है उसका चेक करना है। ब्लड ग्लूकोज लेवल हर चार घंटे के अंदर हमें क्या करना है, पेशेंट के ब्लड ग्लूकोज लेवल को हमें क्या करना है, चेक करना है।
ब्लड ग्लूकोज लेवल को हमें क्या करना है, चेक करना है, ताकि पेशेंट को हाइपोग्लाइसीमिया के और हाइपरग्लाइसीमिया के रिस्क से हम क्या कर सकें, पेशेंट को बचा सकें। हो सकता है कि आपका जो सॉल्यूशन है उसके अंदर ग्लूकोज कम था और आपका पेशेंट कहाँ चला गया, हाइपोग्लाइसीमिया में, ठीक है। और हो सकता है आपके, आपका जो सॉल्यूशन था उसके अंदर ग्लूकोज प्रॉपर अमाउंट था, लेकिन आपने फ्लूइड को बहुत स्पीड से पेशेंट को एडमिनिस्टर कर दिया, तो हो सकता है पेशेंट को हाइपरग्लाइसीमिया, हाइपरवोल्यूमिया के कॉम्प्लिकेशन डेवलप हो सकते हैं। तो उस कंडीशन के अंदर हमें इन सारी चीज़ों को हमें क्या करना है, मॉनिटर करके रखना है, ठीक है जी। नेक्स्ट है, जो भी सीवियरली मालनरिश्ड पेशेंट है उनके अंदर एक प्रॉब्लम या एक प्रॉब्लम होने की दिक्कत होती है, एक सिंड्रोम है Refeeding Syndrome, ठीक है, Refeeding Syndrome. आई होप देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Refeeding syndrome in severely malnourished patient monitor the refeeding syndrome, important point है, very most very most point है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो भी सीवियरली मालनरिश्ड पेशेंट होते हैं उन पेशेंट्स के अंदर हमें क्या करना है, Refeeding Syndrome को मॉनिटर करके रखना है। अब सर यहाँ पे सवाल उठता है कि Refeeding Syndrome क्या होता है। अब सवाल उठ रहा है तो जवाब भी देंगे, ठीक है, कि Refeeding Syndrome क्या होता है। नॉर्मली मैं बताना चाहूँगा कि Refeeding Syndrome के अंदर क्या होता है, जो इलेक्ट्रोलाइट्स है, जैसे ही कोई पेशेंट है वो काफ़ी दिनों से मालनरिश्ड है, मालनरिश्ड है, उसके बाद आप क्या कर रहे हो, दोबारा से उसकी फीडिंग स्टार्ट कर रहे हो। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, रीफीडिंग। रीफीडिंग का मतलब है दोबारा से आप क्या कर रहे हो, पेशेंट की फीडिंग को स्टार्ट कर रहे हो। दोबारा से जब आप पेशेंट की फीडिंग स्टार्ट कर रहे हो तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, बॉडी के अंदर ग्लूकोज का अमाउंट बढ़ेगा, ग्लूकोज का अमाउंट बढ़ेगा, ग्लूकोज का अमाउंट बढ़ेगा तो हमारी बॉडी क्या करेगी, इंसुलिन का प्रोडक्शन बढ़ाएगी, इंसुलिन का प्रोडक्शन बढ़ाएगी, साथ ही साथ जो भी फ्लूइड्स हैं उनको रोकना शुरू कर देगी, जिससे क्या होगा, जो इलेक्ट्रोलाइट्स है वो इम्बेलेंस हो जाते हैं। तो वो सारी यहाँ पे मैं डिटेल के साथ आपको एक्सप्लेन करूँगा। किसी भी स्टूडेंट को अगर कोई डाउट है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। Refeeding Syndrome, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है, Refeeding Syndrome. अब देखिए कि Refeeding Syndrome क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपके लिए ताकि आपको थोड़ा अच्छे से दिख सके, ठीक है। मान लीजिए कोई पेशेंट है वो काफ़ी लंबे समय से किस कंडीशन के अंदर है, स्टारवेशन और मालनरिश्ड कंडीशन के अंदर है। स्टारवेशन मतलब anorexia, do not taking, patient क्या नहीं कर रहा है, हमारा पेशेंट क्या नहीं कर रहा है, no food, not eating food, खाना नहीं खा रहा है हमारा पेशेंट, खाना नहीं खा रहा है, खाना नहीं खा रहा है तो क्या कंडीशन, जब कोई पेशेंट लंबे समय से खाना नहीं खा रहा है, भूखा है, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, स्टारवेशन।
कॉमन है, ठीक है, स्टारवेशन बोलते हैं। और या कोई हमारा पेशेंट है जो क्या है, बहुत ही मालनरिश्ड पेशेंट है, एकदम पतला था, ठीक है, उसमें क्या होगा, देखिए उसमें क्या होगा, नॉर्मल कंडीशन के अंदर क्या होगा, उसके अंदर क्या होगा, ग्लाइकोजिनोलाइसिस और ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस और ग्लूकोनियोजेनेसिस एंड प्रोटीन का कैटाबॉलिज्म, ये सारी प्रोसेस उसके अंदर चलेगी। मान लीजिए आप किसी पेशेंट के अंदर क्या कर रहे हैं, हम जो भी पेशेंट है उसके अंदर कोई मालनरिश पेशेंट है, मालनरिश पेशेंट के अंदर क्या होगा, उसकी बॉडी की एनर्जी को मेंटेन करने के लिए क्या होगा, जो भी ग्लाइकोजिनो ग्लूकोनियोजेनेसिस और ग्लाइकोजिनोलाइसिस और प्रोटीन का कैटाबॉलिज्म होना शुरू हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि बॉडी को क्या चाहिए, एनर्जी, और एनर्जी का प्रोडक्शन करने के लिए बॉडी क्या करेगी, जो स्टोर ग्लाइकोजन है उसको भी ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगी, साथ ही साथ जो डाइटरी फाइबर्स है नहीं ले रहा है लेकिन जो नॉन नॉन क्या बोलते हैं, नॉन कार्बोहाइड्रेट सब्सटेंस है उनसे क्या करेगी बॉडी, क्या करना शुरू कर देगी, आपकी मसल्स वगैरह को काटना शुरू कर देगी, वहाँ से प्रोटीन का निकालेगी, वहाँ से फैट का सिंथेसिस करेगी, उससे ग्लूकोज का प्रोडक्शन शुरू कर देगी। तो ये सारे मैकेनिज्म बॉडी क्या कर देगी, स्टारवेशन की कंडीशन के क्या कर देगी, शुरू कर देती है, ठीक है। अब इस कंडीशन के अंदर क्या होगा, protein, fat, minerals and electrolyte and vitamin deplete, ठीक है। अब इससे क्या होगा, अब आप बाहर से ले नहीं रहे हो, जो बॉडी के अंदर था उसी को आपने क्या कर दिया, कंज्यूम कर दिया, तो बॉडी में क्या हो गई, कमी हो गई, ठीक है, डिक्रीज। यहाँ पे क्या हुआ, जो भी प्रोटीन वगैरह आपने बना ली, जितना था आपने बन गया, अब क्या हो गया, बॉडी के अंदर पास, बॉडी के पास कुछ भी नहीं बचा, तो अब क्या हो गया, उस कंडीशन के अंदर क्या हुआ, वो जो भी सॉल्यूशन थे, जो भी आपकी प्रोटीन थी, फैट थी, मिनरल्स थे, ग्लूकोज था, इलेक्ट्रोलाइट्स थे, वो सारे क्या हो गए आपके बॉडी के अंदर कम हो गए। अब वो कम हो गए तो अब क्या हुआ, देखो अब आपने क्या किया, आपने रीफीडिंग शुरू की, स्विच टू फीडिंग, आपने क्या किया, पेशेंट को रीफीडिंग पे डाल दिया, ठीक है। अब आपने यहाँ पे शुरू करी है, क्या करिए, रीफीडिंग शुरू करिए। यहाँ पे जब आपने रीफीडिंग शुरू करी है तो क्या होगा, देखो रीफीडिंग शुरू करिए तो इसमें क्या होगा, आपने क्या करोगे, आप रीफीडिंग के अंदर हमारा हमारी डाइट का जो है, हमारी बॉडी की जो एनर्जी मिलती है प्रॉपर डाइट से, उसका मेन सोर्स क्या है, उसका मेन सोर्स क्या है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट हमारा मेन सोर्स होता है। रीफीडिंग के अंदर हम क्या कर रहे हैं, पेशेंट को फ्लूइड भी देंगे, साल्ट भी देंगे, न्यूट्रिशन भी देंगे, ठीक है, फ्लूइड के अंदर फ्लूइड भी देंगे पेशेंट को, साल्ट भी देंगे, न्यूट्रिशन भी देंगे, तो वो सारी चीज़ें हम पेशेंट के अंदर क्या करें, एडमिनिस्टर करेंगे। अब एडमिनिस्टर करेंगे उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, आपने पेशेंट को ग्लूकोज दिया, ग्लूकोज दिया तो बॉडी को स्टिमुलेशन मिला कि हाँ ग्लूकोज आया, ग्लूकोज आया तो क्या करना होगा, उस ग्लूकोज को बॉडी के अंदर या सेल के अंदर ले जाने के लिए हमें क्या चाहिए, इंसुलिन, ठीक है। अब क्या कर देगी बॉडी, क्या कर देगी, इंसुलिन का सिक्रेशन उसको बढ़ा देगी। बॉडी क्या करेगी, इंसुलिन के सिक्रेशन को क्या कर देगी, बढ़ा देगी। अब बॉडी जैसे ही इंसुलिन का सिक्रेशन बढ़ाएगी तो हम क्या करेंगे, देखिए ग्लूकोज का अपटेक बढ़ गया, ठीक है, विटामिन अपटेक बढ़ गया, साथ ही साथ जो पोटेशियम है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है और फॉस्फोरस है, इनका क्या बढ़ गया, हमारे हमारे साथ क्या बढ़ गया, जैसे इंसुलिन था, इंसुलिन था, इंसुलिन ने क्या किया, ग्लूकोज को और पोटेशियम को पकड़ के कहाँ कर दिया, सेल के अंदर डाल दिया, ठीक है। ग्लूकोज को नॉर्मली क्या होता है, इंसुलिन क्या करता है, ग्लूकोज को बाइंड करता है, इंसुलिन क्या करता है, पोटेशियम के साथ, इंसुलिन क्या करता है, ग्लूकोज को बाइंड करेगा, बाइंड करके पोटेशियम के साथ कहाँ जाएगा, इंट्रासेलुलर कंपार्टमेंट के अंदर। ये एक नॉर्मल मैकेनिज्म है, नॉर्मल फिजियोलॉजी है बॉडी की, ठीक है। उसके अंदर अभी मान लीजिए कहाँ गया पोटेशियम, कहाँ चला गया, सेल के अंदर चला गया। देखिएगा ये ब्लड वेसल्स हैं, कोई भी ब्लड वेसल जहाँ से ब्लड चल रहा है, इसके अंदर था आपका insulin, insulin plus C H O मतलब कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर नहीं है, सी एच ओ है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, पूरा नहीं लिख पाऊंगा। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही इंसुलिन कार्बोहाइड्रेट को लेके जाएगा तो इंसुलिन हमेशा अपने साथ क्या करता है, के प्लस को भी रखता है, मतलब पोटेशियम को भी रखता है। तो ये तीनों चीज़ें, ये तीनों चीज़ें कहाँ चली जाएंगी, सेल के अंदर चली जाएंगी। सेल के अंदर चली जाएंगी तो क्या होगा, सेल के अंदर चली जाएगी तो क्या होगा, अब जो इस ब्लड वेसल्स के अंदर क्या हो जाएगा, के प्लस है उसका लेवल क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। अगर इंट्रा मतलब ब्लड के अंदर या इंट्रावेस्कुलर कंपार्टमेंट के अंदर अगर पोटेशियम का लेवल है वो क्या हो गया, कम हो गया, तो वो क्या कंडीशन कहलाती है, हाइपोकैलेमिया। सेम ऐसा ही मैग्नीशियम और फॉस्फोरस के साथ होता है, ये भी सेल के अंदर चले जाते हैं, तो क्या होता है, देखिए हाइपोमैग्नीशियमिया, हाइपोफॉस्फेटीमिया, ठीक है, विटामिन की डिफिशियंसी हो जाएगी, साथ के साथ क्या होगा, अब यहाँ पे वाटर का रिटेंशन हो जाएगा। पोटेशियम अंदर चला गया तो सोडियम बाहर है, सोडियम का कंसंट्रेशन है वो बाहर क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा सेल के बाद। तो सोडियम की एक नेचर होता है, सोडियम हमेशा अपने साथ वाटर को रिटेन करके रखता है, तो वाटर अगर ज़्यादा हो जाएगा तो हाइपर वॉल्यूमिया की कंडीशन भी डेवलप हो जाएगी, या जो भी इलेक्ट्रोलाइट्स थे वो डाइल्यूट हो जाएंगे। डाइल्यूट होने का मतलब है, जो अभी मैंने पिछली स्लाइड के अंदर आपको एग्जाम्पल दिया था, क्या एग्जाम्पल दिया था मैंने आपको, आपको एग्जाम्पल दिया था कि ट्वेंटी एम एल वाटर के अंदर दो ग्राम शुगर है, लेकिन अगर आप फोर्टी एम एल वाटर कर दोगे तो दो ग्राम शुगर से आपका जो पानी है वो कम मीठा हो जाता है, मतलब वो डाइल्यूट हो गया, ठीक है। सेम यही कंडीशन है, और यही क्या कहलाता है, Refeeding Syndrome कहलाता है जी। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, Refeeding Syndrome, ठीक है। एक बार दोबारा से देखते हैं कि Refeeding Syndrome क्या होता है। मान लीजिए, मान लीजिए कोई हमारा पेशेंट है, वो बहुत ही मालनरिश पेशेंट है या स्टार्वेशन है, काफ़ी दिनों से उसने खाना नहीं खाया, खाना नहीं खाया तो मान लीजिए खाना नहीं खाया, खाना नहीं खाया तो बॉडी क्या करेगी, जो भी स्टोर ग्लूकोज है, ग्लाइकोजन है, फैट है, नॉन कार्बोहाइड्रेट सब्सटेंस है, उनसे क्या करेगी, एनर्जी का प्रोडक्शन करने की कोशिश करेगी। एनर्जी का प्रोडक्शन करने की कोशिश करेगी तो जहाँ जहाँ से बॉडी ने एनर्जी का प्रोडक्शन किया, फैट भी कम हो जाएगी बॉडी में, प्रोटीन भी कम हो जाएगी, ग्लूकोज भी कम हो जाएगा, ठीक है, वाटर भी कम हो जाएगा, इलेक्ट्रोलाइट्स वो भी लो होने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, पेशेंट को रीफीडिंग देंगे। रीफीडिंग मतलब दोबारा से फीडिंग स्टार्ट करेंगे। फीडिंग स्टार्ट करेंगे तो क्या होगा, फीडिंग में हम क्या करेंगे, कार्बोहाइड्रेट भी देंगे, फ्लूइड भी देंगे पेशेंट को, साथ ही साथ साल्ट भी देंगे, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट्स भी देंगे, फ्लूइड भी देंगे और कार्बोहाइड्रेट मतलब एनर्जी प्रोडक्शन के लिए। जैसे ही बॉडी के अंदर फ्लूइड है, कार्बोहाइड्रेट है, न्यूट्रिशन है, ये सब जाएंगे, न्यूट्रिशन जाएंगे, मतलब ये सारा अमाउंट जब जाएगा बॉडी के अंदर, ठीक है, जो ये यहाँ पे वो जैसे ही अमाउंट जाएगा तो इंसुलिन का प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो जाएगा। इंसुलिन का प्रोडक्शन इंक्रीज होगा तो क्या होगा, बॉडी के अंदर क्या होगा, ग्लूकोज का अपटेक बढ़ेगा। सेल्स हैं पहले से भूखी बैठी हैं वो तो, तो वो क्या करेंगे, एक्सेसिव ग्लूकोज को अपने अंदर लेने की कोशिश करेंगे, एक्सेसिव ग्लूकोज का अपटेक करेंगे। अपटेक करेंगे तो ग्लूकोज के साथ क्या होगा, जो पोटेशियम है वो ग्लूकोज के साथ या इंसुलिन के साथ बाइंड होकर के कहाँ चला जाएगा, वो चला जाएगा सेल के अंदर। तो और बाहर क्या रह जाएगा, सेल के अंदर अगर पोटेशियम चला गया तो बाहर क्या रहेगा, बाहर बच जाएगा सोडियम। सोडियम का कंसंट्रेशन सेल के बाहर ज़्यादा होगा, ज़्यादा होगा तो वो क्या करेगा, वाटर है, वाटर को स्टेन अपने साथ रिटेन करके रखेगा, रिटेन करके रखेगा तो हो सकता है मतलब कंडीशन डेवलप हो जाएगी हाइपर वॉल्यूमिया की। और हाइपर वॉल्यूमिया की जो कंडीशन डेवलप होगी तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, जो भी इलेक्ट्रोलाइट्स है वो क्या होंगे, इम्बैलेंस हो जाते हैं, ठीक है। ये सारा मतलब हाइपर के हाइपोकैलेमिया, हाइपोमैग्नीशियमिया, हाइपोफॉस्फेटेमिया, ये सारी कंडीशंस आपको देखने को मिलती है। तो ये क्या है, एक Refeeding Syndrome है जो कि हमें देखने को मिलता है, जो कि हमें देखने को मिलता है parenteral Nutrition थेरेपी के कॉम्प्लिकेशन के अंदर, ठीक है। नो मोस्ट कॉमनली ये एक रिस्क होता है पेशेंट के, जब भी हम जब भी हम पेशेंट को रीफीडिंग कर रहे हैं या स्टार्वेशन वाले पेशेंट को हम रीफीडिंग दे रहे हैं, फीडिंग स्टार्ट कर रहे हैं, parenteral Nutrition थेरेपी स्टार्ट कर रहे हैं, तो उस कंडीशन के अंदर Refeeding Syndrome डेवलप होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेज होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन है कि Refeeding Syndrome है वो क्या करता है, इलेक्ट्रोलाइट शिफ्टिंग कॉज करता है। जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया है कि इलेक्ट्रोलाइट शिफ्टिंग क्या कर देता है, ये इलेक्ट्रोलाइट शिफ्टिंग कॉज कर देता है। अब इलेक्ट्रोलाइट शिफ्टिंग कॉज हुई है, ठीक है, Refeeding Syndrome की वजह से क्या हो रहा है, इलेक्ट्रोलाइट शिफ्टिंग हो रही है। इलेक्ट्रोलाइट शिफ्टिंग कहाँ हुई, फॉस्फेट है, मैग्नीशियम है और पोटेशियम है, ये कहाँ चले गए, सेल के अंदर चले गए। इंट्रासेलुलर कंपार्टमेंट के अंदर क्या हो गए, ज़्यादा हो गए, ठीक है। और एक्स्ट्रा सेलुलर कंपार्टमेंट में ये क्या हो गए, कम हो गए। तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम आने के चांसेज हैं, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं और न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है वो आने के चांसेज है। तो हमें क्या करना है, जैसे ही किसी पेशेंट के अंदर Refeeding Syndrome डेवलप होता है तो हमें उस पेशेंट के अंदर कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम्स, रेस्पिरेटरी और न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है उनको हमें क्या करना है, मॉनिटर करके रखना है। कोई भी ऐसा साइन एंड सिम्टम्स इन तीनों सिस्टम से रिलेटेड हो वो हमें इमीडिएटली डॉक्टर को क्या करना है, डॉक्टर को हमें क्या करना है, इन्फॉर्म करना है। तो अब इनके कौन कौन से साइन एंड सिम्टम्स आएंगे देखिए, ठीक है। इनके साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो सेलो रेस्पिरेशन, ठीक है, क्योंकि पोटेशियम है उस वो क्या करता है, एक्शन पोटेशियम के एक्शन पोटेंशियल पंप के रूप में काम करता है, या जो सोडियम चैनल्स है वो उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा मेन रोल होता है सोडियम का, पोटेशियम का। तो पोटेशियम का लेवल ऊपर मतलब हाइपोकैलेमिया में पेशेंट चला गया, ऊपर नीचे मतलब इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस हो रहा है, तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, वहाँ पर क्या होगा, शैलो रेस्पिरेशन होना शुरू हो जाएगा, पेशेंट है उसके अंदर कंफ्यूजन डेवलप होगी, वीकनेस आ जाएंगी, ब्लीडिंग टेंडेंसी डेवलप हो सकती है, क्योंकि कैल्शियम है तो उसके भी कैल्शियम उसकी भी डिफिशियंसी हो जाएगी। और कैल्शियम क्या है हमारे यहाँ पे, हमारी जो ब्लडिंग जो ब्लड के क्लोटिंग मैकेनिज्म उसके अंदर कैल्शियम का इंपॉर्टेंट रोल होता है।
ठीक है, सीजर्स डेवलप हो सकते हैं। तो ये सारे कंडीशन कहाँ डेवलप हो सकती हैं, in case of refeeding syndrome. जब किसी पेशेंट के अंदर Refeeding Syndrome डेवलप हो रहा है तो उस कंडीशन के अंदर ये सारे सिम्टम्स है वो डेवलप हो सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इन सबको हमें मॉनिटर करके रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट ये बता रहा है हमारा, नेक्स्ट पॉइंट ये कह रहा है कि जब भी हम किसी parenteral Nutrition सॉल्यूशन को एडमिनिस्टर कर रहे हैं, ठीक है, तो हमें उसको स्टोर करना है, ठीक है। जब भी किसी parenteral Nutrition सॉल्यूशन उसको हमें क्या करना है, हमें एक रेफ्रिजरेटर के अंदर स्टोर करना है, ठीक है। जो भी हमारे parenteral Nutrition सॉल्यूशन है वो कहाँ स्टोर किए जाएंगे, should be store under the refrigerator और where the control temperature control is possible. और या तो रेफ्रिजरेटर के अंदर आप रखो, मान लीजिए आपने इशू करवा लिया फार्मेसी से, तो आप सब उसको सबसे पहले कहाँ रखोगे, फ्रिज के अंदर रखो, रेफ्रिजरेटर में रखो, या फिर ऐसी जगह रखो जहाँ पे आप उसके टेम्परेचर को कंट्रोल कर सको। कंट्रोल कर सको मतलब एक मिनिमम टेम्परेचर जो रिक्वायर्ड होता है उसके लिए, वो टेम्परेचर आप क्या कर सको, रख सको, ठीक है। तो अगर आप ज़्यादा टेम्परेचर पे रखोगे तो क्या होगा, वो सॉल्यूशन है वो ख़राब हो जाएगा, डिस्ट्रॉय होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। नेक्स्ट वन है, जो भी parenteral Nutrition सॉल्यूशन आपने इश्यू करवाया है, ठीक है, उसको हमें क्या करना है, जो भी parenteral Nutrition सॉल्यूशन है उसको हमें क्या करना है, उसको हमें within twenty four hours, within twenty four hour जो भी हमने प्रिपेयर्ड, जो भी प्रिपेयर्ड सॉल्यूशन, सॉल्यूशन हमने प्रिपेयर कर लिया, उस सॉल्यूशन को हमें क्या करना है, विद इन ट्वेंटी फोर आवर हमें उस सॉल्यूशन को क्या करना पड़ेगा, एडमिनिस्टर करना है जी। तो सॉल्यूशन को हमें क्या करना है, एडमिनिस्टर करना है, ठीक है। ये सारा का सारा हमें ध्यान रखने की बात है। जब भी कोई भी, कोई भी सॉल्यूशन है उसको हमें at twenty four hour parenteral nutrition solution को हमें क्या करना है, ट्वेंटी फोर आवर के अंदर अंदर हमें एडमिनिस्टर करना है, ठीक है। और जब हम parenteral Nutrition सॉल्यूशन एडमिनिस्टर करने जा रहे हैं तो हमने parenteral Nutrition सॉल्यूशन को स्टोर कहाँ किया था, हमने स्टोर किया था उसको फ्रिज के अंदर। तो अब आप अगर आप पेशेंट को फ्रिज से डायरेक्ट फ्रिज से निकाल करके लगाओगे तो आपका पेशेंट है वो हाइपोथर्मिया के अंदर जा सकता है, कार्डियक अरेस्ट की कंडीशन उसको आ सकती है। ये कहाँ पढ़ा था हमने? अगर कोई स्टूडेंट मेरे लेक्चर्स के साथ, मेरे चैनल के साथ कंटिन्यूसली जुड़ा है तो वो इसका आंसर दे सकता है। ऐसी कौन सी, ऐसा कौन सा, ऐसा कौन सा टॉपिक पढ़ा था हम लोगों ने जिसके अंदर ये बताया गया था कि आप, अ, तुरंत फ्रिज से निकाल करके उस कंपोनेंट को आप एडमिनिस्टर मत करो। कमेंट सेक्शन में बताना, बाकी मैं बताता हूँ आपको। ब्लड ट्रांसफ्यूजन, ब्लड ट्रांसफ्यूजन या बीटी, बीटी के अंदर हमने पढ़ा था कि बहुत ही ज़्यादा अगर मैसिव अमाउंट के अंदर हमें मैसिव अमाउंट में ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना है तो उसको हमें वार्मर्स का यूज़ करके उसको नॉर्मल टेम्परेचर पे लेके आना है। वार्मर भी स्पेशलाइज ब्लड के लिए जो स्पेशलाइज ब्लड बैंक के अंदर जो स्पेशलाइज वार्मर यूज़ होते हैं उनका यूज़ करना, ऐसा नहीं है कि हमें पानी के ऊपर गर्म कर लिया, ऐसा हमें कभी भी नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम parenteral Nutrition सॉल्यूशन की बात करें तो parenteral Nutrition सॉल्यूशन के अंदर हमें क्या करना होगा, जब भी कोई पेशेंट है उसको हम parenteral Nutrition सॉल्यूशन एडमिनिस्टर कर रहे हैं तो सॉल्यूशन एडमिनिस्टर अगर फ्रिज में रखा हुआ सॉल्यूशन है तो उसको एडमिनिस्टर करने के आधे घंटे पहले, ठीक है, आधे से मतलब तीस मिनट से लेकर के तीस मिनट से लेके तीस मिनट से लेकर के एक घंटे तक हमें क्या कर, एक घंटे से पहले अगर मान ली तीस से एक मिनट, मतलब लगभग एक घंटे पहले हमें उस सॉल्यूशन को बाहर निकाल के रखना है, उसका टेम्परेचर उसको नॉर्मल होने देना है। अगर आप ठंडा लगाओगे, एक जैसे फ्रिज से निकाल करके तुरंत अगर आप लगा दोगे तो उस कंडीशन के अंदर पेशेंट हाइपोथर्मिया में जा सकता है और कार्डियक अबनॉर्मेलिटीज़ आपको देखने को मिल सकती हैं। ठीक है, parenteral Nutrition सॉल्यूशन जब आप एडमिनिस्टर करने जा रहे हो तो सबसे पहले हमें क्या करना है, उस बैग को एग्जामिन करना है। ठीक है, बैग, जिस बैग के अंदर parenteral Nutrition सॉल्यूशन आपका आया है उस बैग को हमें क्या करना होगा, एग्जामिन करना, उसको चेक करना है कि उसके अंदर कोई, उसके अंदर कोई क्लाउडीनेस तो नहीं है, कोई क्लाउडीनेस तो नहीं है, वो भी हमें देख के काम करना है। ठीक है, तो वो भी हमें क्या करना है, देखना है, उसके अंदर कोई क्लाउडीनेस नहीं होनी चाहिए, कोई डार्कन, डार्कन सॉल्यूशन नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगर ऐसा कुछ मिलता है तो हमें क्या करना है, उसको रिटर्न कर देना है। हमें उसको क्या कर देना है, रिटर्न कर देना है, फार्मेसी के अंदर रिटर्न करना है, क्योंकि वो हो सकता है कंटामिनेटेड है। ठीक है, तो कंटामिनेटेड Parenteral Nutrition सॉल्यूशन हमें कभी भी पेशेंट के अंदर एडमिनिस्टर नहीं करना है। ठीक है, साथ ही साथ जब किसी पेशेंट के अंदर Parenteral Nutrition थेरेपी चल रही है तो उस कंडीशन के अंदर हमें नॉर्मल क्या होता है, नॉर्मली जो भी न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं, ठीक है, उनसे हमें क्या करना है, बार बार एक रेगुलर इंटरवल के ऊपर हमें उनसे क्या करना है, कंसल्टेशन लेना है। कंसल्टेशन क्यों लेना है, वो इसलिए लेना है क्योंकि पेशेंट काफ़ी लंबे समय से Parenteral Nutrition थेरेपी पे है, तो उसकी उस सॉल्यूशन का, उस सॉल्यूशन को हमें चेंज करना है कि नहीं करना है, कि पेशेंट की जो बॉडी की रिक्वायरमेंट्स है वो कंप्लीट हो रही है कि नहीं हो रही। ठीक है, मान लीजिए आप ऐसा सॉल्यूशन एडमिनिस्टर कर रहे हो जिससे पेशेंट की बॉडी की रिक्वायरमेंट्स है वो कंप्लीट नहीं हो रही, तो उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना होगा, उसको प्रिवेंट करना है, उसको बचाना है। उसको बचाने के लिए हमें जो भी डाइटिशियन है, ठीक है, उससे कंसल्ट करना है। तो डाइटिशियन जो भी, जो भी सॉल्यूशन, जो भी Parenteral Nutrition सॉल्यूशन के लिए एडवाइस करे वो हमें Parenteral Nutrition सॉल्यूशन डॉक्टर की एडवाइस के साथ हमें एडमिनिस्टर करना है। आज की क्लास में इतना ही। एक कोटेशन लिखा हुआ है कि तुम्हारी सबसे बड़ी शक्ति तुम्हारा मन है, इसे तुम जहाँ लगाओगे वहीं सफलता पाओगे। ठीक है, तो अपने मन पे कंट्रोल करो, स्टडी में लगाओ, अपनी प्रिपरेशंस को फाइन करते रहो, डे बाय डे फाइन करते रहो। ठीक है, पढ़ते रहो, नॉलेज पढ़ने से आता है, पढ़ते रहने से आता है, पढ़ने से। एक बार पढ़ के छोड़ दिया उससे नॉलेज नहीं आएगा, पढ़ते रहो, कंटिन्यू उस चीज़ के टच में रहोगे तभी जा कर के नॉलेज आता है। तो आज की क्लास में इतना ही। मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे कंटेंट आपकी नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प कर रहे होंगे। Please like, share and subscribe. Thank you so much.